हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। iPhone 12 Pro और 12 Pro Max के बारे में ये है मेरा वीडियो, जहां पे इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू मैं करने वाला हूं। आज के इस वीडियो में बताऊंगा आपको क्या कुछ इसके अंदर अच्छा है, क्या कुछ इसके अंदर बुरा है, कहां इंप्रूवमेंट हो सकता है, क्या आपको इतना महंगा फ़ोन 12 Pro Max या फिर 12 Pro के लिए जाना चाहिए, दोनों में से किस फ़ोन के लिए जाना चाहिए और कहां मिल सकते हैं आपको बेहतरीन डील्स। तो आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना टाइम पास किए। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसमें क्या कुछ मुझे अच्छा लगा है। तो सबसे पहली और अच्छी चीज़ जो मुझे यहाँ पे लगी है वो है इसका ब्यूटीफुल डिज़ाइन। इसका डिज़ाइन जो है सभी आईफोन से आज तक के जितने भी आईफोन्स है सबके मुकाबले में बेहतरीन डिज़ाइन यहाँ पे एप्पल ने दिया है। पीछे मस्त एक फ्रॉस्टेड ग्लास बैक है, कैमरा के अतराफ जो ग्लास है वो ग्लॉसी है, कैमरा के अतराफ जो मेटालिक रिंग है वो साइड के स्टेनलेस स्टील के जो फ्रेम है उसके साथ मैच करती है। अमेजिंग डिज़ाइन है, फ्लैट एजेस है, बहुत ही खूबसूरत इसका जो है लुक एंड फील है। और मेरे हिसाब से दोस्तों जो इसका पूरा पैसा है ये बस इसके जो लुक्स है उसके लिए भी अगर आप बोलेंगे तो बहुत ही जो है वो सही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे इसको हाथ में रखने से जो लुक फील और जो लोगों पे इंप्रेशन पड़ता है that is completely next level. आपको पब्लिक में देखने वाले ये लोग ऑब्जर्व करने वाली है, ख़ास तौर पे अगर आप ये गोल्ड कलर का वेरिएंट लेते हो। वो बात बोली जाती है, एक शेर है कि दिल के बाज़ार में दौलत नहीं देखी जाती और माल अच्छा हो तो कीमत नहीं देखी जाती। वो हिसाब है यहाँ पे कि एक लाख के ऊपर आप पैसा दे रहे हो, लेकिन जो चीज़ आपको मिल रही है वो एकदम जो है अमेजिंग लुक फील और क्वालिटी वाली है। अगली चीज़ जो यहाँ पे मुझे बहुत अच्छी लगती है दोस्तों वो है इसका 6.7 इंचेस का मैसिव ओलेड डिस्प्ले। ये एकदम हाई रेजोल्यूशन हाई ब्राइटनेस वाला डिस्प्ले है और बहुत ही हाई क्वालिटी वाला डिस्प्ले है। सभी साइड से इसके जो बेजल्स है वो एक जैसे, और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा इस डिस्प्ले पे मूवी देखने का, गेम खेलने का, चाहे जो आप करना चाहे इस डिस्प्ले पे आप कर सकते हो। आप कभी भी इससे डिसअपॉइंट नहीं होंगे, चाहे दिन हो रात हो, बाहर हो, घर के अंदर हो, कहीं पे भी आपको ये डिस्प्ले जो है डिसअपॉइंट कभी भी नहीं करेगा। अगली चीज़ जो इसमें मुझे बहुत अच्छी लगी वो है इसके स्पीकर्स के लाउड स्पीकर्स अमेजिंग है। आप जो है नॉइजी एनवायरनमेंट में हो, घर के एनवायरनमेंट में, बहुत ही ज़बरदस्त इसकी साउंड क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी है, बहुत ही लाउड है, बहुत ही क्लियर है। और इसी के साथ इसकी जो माइक्रोफोन्स है वो भी अमेजिंग है। कोई भी आईफोन ले लो आप, उसके माइक्स बहुत अच्छे रहते हैं और इस साल जो है उसको और एक लेवल ऊपर लेके गया एप्पल, जहाँ पे बेहतरीन क्वालिटी के माइक्रोफोन इसमें दिया है। देखिए सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब एक फ्लैगशिप फ़ोन आप लेते हो। यहाँ पे जो फ़ोन पे आप बात करेंगे, चाहे लाउड स्पीकर पे रख के बात कीजिए, चाहे जो है कान पे उसको लगा के बात कीजिए, चाहे आप इससे वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए, जो माइक की क्वालिटी निकल के आती है, audio quality, that is amazing. इसके बाद अगली चीज़ जो यहाँ पे मुझे बहुत अच्छी लगी दोस्तों, खास करके 12 Pro Max मॉडल के अंदर, वो है इसकी अमेजिंग बैटरी लाइफ। आप जानते हैं दोस्तों कि पिछले साल के 11 Pro Max से 12 Pro Max की बैटरी जो है तकरीबन 300-400 एम ए एच कैपेसिटी कम है, लेकिन यहाँ पे जो बैटरी लाइफ है वो उतनी ही या फिर उससे बेहतर एप्पल ने निकाल के दिया है। कैसे पॉसिबल है? ए फोर्टीन बायोनिक चिपसेट की मदद से। तो यहाँ पे मुझे जो है अमेजिंग बैटरी लाइफ मिल रही है और यहाँ पे जो बैटरी हेल्थ है वो भी जल्दी डिग्रेड नहीं हो रही है इस फ़ोन की, क्योंकि फ़ोन ज़्यादा जो है हीट नहीं होता पुराने आईफोन 11 सीरीज़ की तरह। तो यहाँ पे हीटिंग इश्यूज़ नहीं है, इसकी बैटरी लाइफ बहुत अच्छी है। बैटरी हेल्थ जो है आज तक मेरे इन आईफोन्स की सभी 12 सीरीज़ की जो है वो 100% पे ही है। इसी से जुड़ा अगला हमारा पॉइंट है जो कि प्रोसेसर, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसका प्रोसेसर ए फोर्टीन बायोनिक, दुनिया का सबसे फास्टेस्ट मोबाइल फ़ोन का प्रोसेसर, जो कि ज़्यादा हीट भी नहीं होता पुराने आईफोन्स की तरह। ख़ास तौर पे अगर आप उसको कंपेयर करेंगे सैमसंग के एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा वगैरह से, तो उसमें जो एक्सिनॉस आता है बहुत ज़्यादा हीट होता है, बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होती है। उसमें पाँच हज़ार एम एच कैपेसिटी बैटरी है, इसमें तीन हज़ार छः सौ एम एच की, फिर भी ये उससे ज़्यादा बैटरी लाइफ निकाल के आपको देगा। और प्रोसेसर इतना फास्ट है कि हर स्पीड टेस्ट में उसको ईजिली हरा देगा। गेमिंग कीजिए, कुछ भी कीजिए, इसके ऊपर जो है आप कुछ भी थ्रो कीजिए, ये एकदम अच्छे से हैंडल कर लेता है। अगली चीज़ है दोस्तों इसके अंदर छः जी बी का रैम होना। देखिए जो ट्वेल्व मॉडल्स है जितने भी, जैसे आईफोन ट्वेल्व है, ट्वेल्व मिनी है, इसके ऊपर अगर आप twelve pro, twelve pro max लेंगे या फिर पुराने जो आईफोन्स है आईफोन 11 या 11 प्रो मैक्स, इसके मुकाबले में अगर आप ये लेंगे तो उसकी जगह आपको यहाँ पे सिक्स जी बी का रैम मिलता है। उन सभी आईफोन्स के अंदर आपको सिर्फ चार जी बी का रैम मिलता है। इसमें फ़ायदा ये है दोस्तों, देखिए चार जी बी का रैम भी मोर देन इनफ है, लेकिन फिर भी आप बहुत सारे एप्लीकेशंस बैकग्राउंड में ओपन करते हो और आपको इरिटेट होता है कि वो एप्लीकेशन जो है रीलोड नहीं होना चाहिए, तो उस केस में ये छः जी बी का रैम जो है आज भी अच्छा है और फ्यूचर के हिसाब से भी काफ़ी आपको अच्छा लगा। मुझे ये इसमें बहुत पसंद आया। अगली चीज़ है दोस्तों charging and MagSafe charging की जो कंपैटिबिलिटी इसके आती है। इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है ट्वेंटी what तक। ट्वेंटी what का चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा, लेकिन वो चार्जर बहुत अच्छा है। बैटरी हेल्थ मेरी जो है आज भी अच्छे तरीके से मेंटेन्ड है और इसके अंदर मैगसेफ की मदद से आप चार्जिंग वगैरह कर सकते हो। बहुत सारे ढेर सारे मैगसेफ की एक्सेसरीज आती है एप्पल की अपनी भी, और थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरर्स भी इसके लिए एक्सेसरीज बना रहे हैं। तो डे बाय डे जो है इसके एक्सेसरीज का लाइनअप बढ़ता जाएगा और आपको कम कीमत में इसकी अच्छी एक्सेसरीज मिलेगी जो कि पुराने किसी भी आईफोन में देखने नहीं मिलेगी, लेकिन ट्वेल्व सीरीज में किसी में भी आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हो। अब अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो है दोस्तों इस फोन के अंदर जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी वो है इसके कैमरास। पीछे ट्रिपल कैमरा का सेटअप, आगे सिंगल कैमरा, बेहतरीन कैमरास दिए है ट्वेल्व प्रो, ट्वेल्व प्रो मैक्स में। और ट्वेल्व प्रो मैक्स लेंगे तो और बेहतर कैमरा मिलेगी, जहाँ पे सेंसर शिफ्ट इमेज स्टेबलाइजेशन है, बड़े लेंसेज है, तो इसका कैमरा जो है फैंटास्टिक है। आप डे में यूज़ कीजिए, नाइट में यूज़ कीजिए, सभी कैमरास के ऊपर नाइट मोड, सभी कैमरास के ऊपर जो है डॉल्बी विजन एच डी आर का सपोर्ट यहाँ पे देखने मिलता है। पूरी मूवी बना लीजिए इसके ऊपर, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। और यहाँ पे क्योंकि बेस स्टोरेज भी वन ट्वेंटी एट जी से शुरू होता है, ट्वेल्व मॉडल्स की तरह नहीं सिक्सटी फोर जी बी से, तो यहाँ पे वो चीज़ जो है मुझे काफ़ी हद तक अच्छी लगी इसके अंदर। सीधी सिंपल सी बात बता दो दोस्तों, इसकी जो कैमरास है इसके साथ आप कभी भी जो है रॉन्ग नहीं होंगे, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, चाहे सोशल मीडिया के लिए हो, किसी के लिए भी हो, आपको इसके कैमरा जो है बेहतरीन लगेंगे। अगली चीज़ है दोस्तों नेटवर्क और वाईफाई का परफॉर्मेंस। इसमें बेहतरीन आपको नेटवर्क और वाईफाई का परफॉर्मेंस देखने मिलता है। मुझे कभी भी इसके अंदर जो है कोई प्रॉब्लम महसूस नहीं हुई, चाहे कॉल करने में, कॉल की क्वालिटी में, वाईफाई के परफॉर्मेंस में, हमेशा जो है ये आपको फैंटास्टिक और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देता है, जो कि इसकी बहुत अच्छी बात है। और लेटेस्ट जितनी भी टेक्नोलॉजी है, वाईफाई सिक्स की टेक्नोलॉजी हो या फिर अल्ट्रा वाइड बैंड चिप की टेक्नोलॉजी हो, सारी चीज़ें इसके अंदर इनबिल्ट आती है। इनफैक्ट इसके अंदर फाइव जी भी आता है, जो कि पुराने आईफोन्स पे नहीं आता है। तो इसके अंदर ये एक बेनिफिट है कि फाइव जी का इस्तेमाल आप जब कभी फाइव जी आएगा, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल के बाद भी आप इस पर कर पाएंगे, इलेवन सीरीज़ के अंदर नहीं कर पाएंगे। तो ये एक इसके अंदर मुझे अच्छी चीज़ लगी। आज इसका मुझे कोई भी काम नहीं है, लेकिन फ्यूचर में डेफिनेटली ये फ़ायदेमंद होगा मेरे लिए। यहाँ पे अगली चीज़ जो मुझे अच्छी लगी वो इस आईफोन के लिए नहीं बल्कि सभी आईफोन के लिए सेम ही है, जो कि है इसका सॉफ्टवेयर, इसका ओएस, जो कि आईओएस है। आईओएस अच्छा है हमेशा से और अच्छा जो है डे बाय डे होते जा रहा है।
फीचर्स भी बहुत है, इसका परफॉर्मेंस भी अच्छा है, इसका जो फ्लूइडिटी है, इसका जो बटरी स्मूथनेस है वो भी सब जो है आपको फैंटास्टिक लगेगा और पाँच साल के अपडेट्स तो इस पर पक्के ही पक्के है। तो ये चीज़ भी मुझे काफ़ी अच्छी लगती है इस फोन पे भी और सभी आईफोन्स पे। अब यहाँ पे कुछ बैड पॉइंट्स भी है दोस्तों जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, खासतौर पे 12 Pro Max से रिलेटेड। 12 Pro Max जो है वो काफ़ी बड़ा है साइज़ में और 6.7 इंच का जो इसका डिस्प्ले है ये चौड़ा भी है, तो वन हैंडेड यूज़ तो इसके ऊपर आप कंप्लीटली भूल जाइए, दो हाथ से आप इसको इस्तेमाल करना पड़ेगा हमेशा, तो ये चीज़ ध्यान में रखिए। इस बड़े डिस्प्ले के बेनिफिट्स बहुत है कि डिस्प्ले को देखने में मज़ा आता है, मूवी देखने में मज़ा आता है, लेकिन दो हाथ का इस्तेमाल करके ही आप इसका डिस्प्ले यूज़ कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको डिस्प्ले से प्रॉब्लम है और इसके हैवी और बड़े होने से प्रॉब्लम है, जिसके बेनिफिट्स भी है कि बड़ा डिस्प्ले मिलता है, बड़ी बैटरी मिलती है, तब आप 12 Pro मॉडल के लिए जा सकते हैं जहाँ पे 6.1 इंच का डिस्प्ले मिलता है, जो कि छोटा नहीं है लेकिन वन हैंडेड यूज़ के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। तो यहाँ पे प्रॉब्लम है लेकिन उसका सोल्यूशन भी है। डिस्प्ले से ही जुड़ी अगली चीज़ जो है इसके अंदर आप कॉन की तरह ले सकते हो। अगर आपको ये नॉच जो है ये पसंद नहीं है, आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार इतना पैसा दे रहा हूँ तो मुझे बिना नॉच वाला डिस्प्ले चाहिए, तो ये चीज़ आपको जो है नेगेटिव लग सकती है। मुझे नहीं लगती क्योंकि मुझे आदत है हमेशा से आईफोन में नॉच देखने की, लेकिन यहाँ पे आपको लग सकती है कि उस नॉच का एक अपना खुद का जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी है कि उसके अंदर टू डेप्थ कैमरा सिस्टम आता है जिसके अंदर आपको बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन मिलता है फेस आईडी के लिए, तो वो एक उसका बेनिफिट है। लेकिन कौन ये है कि हाँ, एक डिस्प्ले के अंदर जो है एक कटआउट इस तरीके का मिलता है जो कि आपका व्यूइंग एक्सपीरियंस ख़राब कर सकता है अगर आपको उसकी आदत नहीं है तो। अगली चीज़ भी इसके डिस्प्ले से ही जुड़ी हुई है दोस्तों, क्योंकि इसका डिस्प्ले जो है फिक्स रिफ्रेश रेट के साथ आता है, गैलेक्सी के डिवाइसेस की तरह या दूसरे डिवाइसेस की तरह जो है वेरिएबल रिफ्रेश रेट या हाई रिफ्रेश रेट वाला 120 हर्ट्स वगैरह का नहीं है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को लग सकता है कि हाँ यार ये एक जो है नेगेटिव पॉइंट है और मैं इसको कवर करना चाहता हूँ क्योंकि वरना लोग बोलेंगे आपने पॉइंट मिस कर दिया। मुझे ये चीज़ नेगेटिव नहीं लगती, लेकिन बहुत लोगों को लग सकती है अगर आप उसके बारे में बहुत ज़्यादा पिकी हो तो। मैंने एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा के साथ दोनों डिवाइसेस को जो है साथ में इस्तेमाल करके देखा, मुझे इसमें महसूस नहीं हुआ। क्यों महसूस नहीं हुआ? क्योंकि आईओएस जो है वो बहुत ज़्यादा बटरी स्मूथ है एंड्रॉयड ओएस के मुकाबले, इसलिए वहाँ पे जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आता है उसको कॉम्पनसेट कर देता है बहुत हद तक। फिर भी अगर आप 19-20 का फ़र्क बोलेंगे तो हाँ 19-20 का फ़र्क है, 18-20 का भी फ़र्क आप बोल सकते हो कि इसका डिस्प्ले जो है और एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा का डिस्प्ले जो है उसमें रिफ्रेश रेट का फ़र्क आप महसूस कर पाएंगे शायद। अगला जो इसके अंदर मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा वो ये है कि हाँ ये बहुत बड़ा ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट नहीं है पुराने आईफोन्स की तरह। एक्चुअली ये नेगेटिव पॉइंट नहीं है, हर साल के आईफोन में यही होता है कि जो इंप्रूवमेंट होता है वो ग्रेजुअल होता है ताकि जो डिज़ाइन है वो भी टाइमलेस रहे और जो एक्सपीरियंस कस्टमर को मिलता है उस टाइप का कंसिस्टेंट एक्सपीरियंस जो है वो आपको मिलता रहे। अब ये नेगेटिव पॉइंट जो है उन लोगों के लिए है जो जा रहे हैं और ये फ़ोन ले रहे हैं, तो हो सकता है उनको लगे कि यार एक्सक्लूसिविटी नहीं रही, पुराने आईफोन्स भी ऐसे ही दिखते हैं। लेकिन जो लोग एक के बाद एक नए आईफोन्स पे अपग्रेड करते जाते हैं या जो लोगों ने पुराना आईफोन होल्ड कर रखा है उनके लिए जो है ये पॉजिटिव पॉइंट होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा फेमिलियर रहता है। दूसरी बात है उनका जो आईफोन है वो अपनी रीसेल वैल्यू लूज़ नहीं करता, क्योंकि ये जो नई गाड़ी है ये पुरानी गाड़ी जैसी दिखती है, तो पुरानी गाड़ी भी अपनी वैल्यू जो है ज़्यादा लूज़ नहीं करती। तो पुराने वाले लोगों के लिए बेनिफिट है, लेकिन नए लोगों के लिए जो नया फर्स्ट टाइम आईफोन बायर्स है उनके लिए हो सकता है कि उनको लगे कि अरे यार लिया तो वैसा ही लग रहा है जैसे मेरे दोस्त का 11 Pro Max। हालांकि साइड बाय साइड देखेंगे या दूर से भी देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि 12 Pro Max है। अगला जो इसके अंदर एक नेगेटिव पॉइंट आप बोल सकते हो अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन से इस पर शिफ्ट हो रहे हो तो वो ये है कि इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग नहीं आती, किसी भी आईफोन में नहीं आती। तो ये इसका नेगेटिव पॉइंट उन लोगों के लिए होगा जो डेफिनेटली एंड्रॉइड से इस पर आ रहे हैं। तो उसके लिए आप एक सस्ता एंड्रॉइड फ़ोन रख सकते हो, जैसे मैंने रखा हुआ है, एक पड़ा हुआ था फ़ोन मोटो का, तो मैंने आपको एक वीडियो के जरिए से बताया, तो उसके अंदर मैंने एक सिम कार्ड लगे रखा है जहाँ पे इस टाइप के लोग होते हैं, जहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग ज़रूरी थी, तो उससे मैं कर लेता हूँ। और जो अपना प्राइमरी सिम कार्ड है वो इसमें रखता हूँ, जहाँ पे शरीफ लोगों से मैं बात करता हूँ, कॉल रिकॉर्डिंग की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती इसके अंदर। And last but not the least दोस्तों, इसका प्राइसिंग, इसका प्राइसिंग जो है एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। देखिए इंडिया के अंदर टैक्सेस बहुत ज़्यादा है, इसलिए नया ये लेने जाएंगे तो काफ़ी महंगा रहता है। वैसे मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ से मैंने ये 12 Pro Max लिया है Cellbuddy से, तो वहाँ पे मैंने जाके जो है उनको बहुत सारे सवाल पूछे कि किस टाइप के आईफोन्स आते हैं, क्या होता है open box, क्या नहीं होता है, ये कौन सा आईफोन है। ये जो आईफोन है मेरा 12 Pro Max है, यूएसए मॉडल है, इसके अंदर एम एम वेव की टेक्नोलॉजी आती है, जो कि फाइव जी के अंदर और सुपीरियर वाली टेक्नोलॉजी है, और इसके यहाँ पे साइड में एक एंटेना बैंड भी दिया है अलग से। तो ये मैंने उनसे लिया था, कितने में लिया था, क्या लिया था, वो वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पे आई बटन पे उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं वीडियो, आपको सब समझ में आ जाएगा। फाइनली दोस्तों आ जाते हैं इसके लेटेस्ट प्राइसिंग के ऊपर। देखिए इसका Amazon Flipkart पे जहाँ कहीं भी जो लेटेस्ट प्राइसिंग है वो तो वही है जो एमआरपी होता है, थोड़ा बहुत उस पर डिस्काउंट आते रहते हैं। तो iPhone 12 Pro जो है 1,19,000 का और iPhone 12 Pro Max जो है 1,29,000 का आपको बेस वेरिएंट से मिलता है। उससे कम में भी मिल सकता है, कभी कोई डील आती है एप्पल रीसेलर के भी आप जाके देख सकते हैं, उनका लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके Amazon Flipkart पे आज का लेटेस्ट प्राइस देख सकते हो, क्योंकि हो सकता है वीडियो आप आज देख रहे हो, एक महीने बाद देख रहे हो, छः महीने बाद देख रहे हो, मुझे पता नहीं। और आज का जो Cellbuddy का प्राइस है जो कि open box pre activated phone के लिए, अभी प्री एक्टिवेटेड क्या होता है, बेसिकली किसी ने फ़ोन लिया, एक्टिवेट कर दिया तो उसकी वारंटी जो है शुरू हो गई। तो हो सकता है आप वहाँ से फ़ोन लेंगे जिस प्राइस में बताऊंगा, तो वहाँ पे एक महीना, दो महीना, तीन महीना, क्योंकि तीन महीना हुआ है फ़ोन को लॉन्च होके, तो इतने महीने तक की जो वारंटी आपको कम भी मिल सकती है। तो आपको कंफर्म करना पड़ेगा अगर आपको लोअर प्राइस में लेना है तो। कोई ज़रूरी नहीं है आपको उसको लो, लेकिन मेरा काम है आपको दोनों साइड के जो चीज़ें हैं वो बताने का। तो जो एमआरपी है वो मैंने आपको बता दिया one lakh nineteen thousand, one lakh twenty nine thousand. यहाँ पे जो प्राइस है, यहाँ पे देखिए आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है कि उनके पास जो है iPhone 12 Pro one twenty eight G B जो है अस्सी हज़ार रुपये में है, उसके ऊपर वो डिलीवरी चार्ज लेंगे आपसे। और iPhone 12 Pro Max जो है वन ट्वेंटी एट जी बी वो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में, तो काफ़ी हद तक आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा। मैंने जब लिया था तो वन लाख सेवनटीन थाउजेंड का लिया था, शायद एक लाख सत्रह हज़ार का, तो अब उसका प्राइस कम होते होते जो है इतना आ गया है। तो अगर आपको चलता है एक दो महीने कम वारंटी वाला तो आप जाके ले सकते हो। 12 Pro जो है वो काफ़ी अच्छी डील लग रही है एट्टी थाउजेंड में, और 12 Pro Max भी जो है बहुत अच्छी डील है नाइन्टी थाउजेंड के अंदर। तो दोनों में से कोई भी फ़ोन ले सकते हो। हाथ छोटे हैं तो 12 Pro के लिए जाइए, हाथ बढ़े तो 12 Pro Max से बेहतर चीज़ जो है आपको देखने नहीं मिलेगी मार्केट में। तो ये था दोस्तों बेसिकली इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू, जहाँ पे इसके पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स जो है मैंने बता दिया। सारी पॉइंट्स पॉजिटिव है, लेकिन हर साल की तरह इस साल भी जो है काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट की जरूरत है, जो कि अगले साल एप्पल जरूर लेके आएगा। तो आपको कैसा लगा दोस्तों iPhone 12 Pro Max का ये लॉन्ग टर्म रिव्यू, मुझे नीचे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.